आज मैं बच्चों की फेवरेट रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही ज़्यादा सिंपल और डिलीशियस रेसिपी है। ये मैक्सिकन की फेमस डिश है कैसेडियास। आज मैं potato चीज़ कैसेडियास की रेसिपी लेके आई हूँ सिर्फ आपके लिए। सो लेट्स गेट स्टार्ट. ये मैंने मैदा और कॉर्नफ्लावर दोनों को 50-50 परसेंट ले लिया है। आप चाहे तो सिर्फ मैदा या फिर सिर्फ कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं। मैंने कलौंजी थोड़ा सा डाल दिया है इसमें। अब मैं इसमें अजवाइन क्रश करके डाल रही हूँ। अच्छी तरीके से क्रश करके हमें इसमें अजवाइन डालना है। और फिर हम इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक आप ले लीजिए, मैं हाफ टेबल स्पून ले रही हूँ। अब मैं इसमें हल्का सा ऑयल मिलाऊंगी। ऑयल हम क्रिस्पी बनाने के लिए लेंगे, खस्ता बने इसलिए हम ऑयल डालेंगे। अच्छी तरीके से हम खस्ता बनने के लिए ऑयल डाल देंगे और फिर उसके बाद मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये मैंने मिक्स कर दिया है। गाइस, आप चाहे तो सिर्फ मैदा या फिर सिर्फ कॉर्नफ्लावर लेके भी कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छी तरीके से डो बना लूँगी। ये देखिए, मैंने डो बना के तैयार कर लिया है। अब मैं इसमें स्टफिंग के लिए ऑयल में मैंने मिर्ची डाला है। अब मिर्ची के बाद मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ। इसको अच्छी तरीके से हम फ्राई करेंगे। फ्राई करके नमक, हल्दी, मिर्ची सब कुछ डाल देंगे, धनिया पाउडर सब कुछ जितने भी मसाला होते हैं सब डाल देंगे। उसको फ्राई करके फिर ये हम आलू डाल देंगे। स्टफिंग हम ये मैं स्टफिंग तैयार कर रही हूँ, जैसे हम समोसे के लिए स्टफिंग तैयार करते हैं और या फिर आलू के पराठे के लिए उसी तरीके से हमें करना है। और गरम मसाला भी इसमें ऐड करना है। अब ये देखिए रेडी हो चुकी है हमारी स्टफिंग। मैं बहुत जल्दी आपको ये रेसिपी एक्सप्लेन कर दूँगी, बहुत जल्दी बना के बताऊँगी आपको। ये रेडी हो गई है स्टफिंग। अब मैं रोटियाँ जैसे बनता है, ये देखिए अब मैंने आटा लिया है। ये उसकी लोई तोड़ के मैंने जैसे रोटी बनाते हैं सेम टू सेम वैसे ही बनाना है। जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरीके से हमें सारे बेल के रख लेने हैं। ये देखिए मैंने बेल के रख लिया है। अब हम इसको पकाएंगे। आप ये ध्यान से देखिएगा मैं कैसे पका रही हूँ। हम एक साइड बहुत कम पकाएंगे और एक साइड ज़्यादा पकाएंगे, मतलब 50% हमें इसे पकाना है। आप चाहें तो सिर्फ एक ही साइड पकाएं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं एक साइड कम एक साइड ज़्यादा पका रही हूँ, आप देख सकते हैं। अब ये मैं दूसरा पका के दिखा रही हूँ आपको। एक साइड मैंने बहुत कम पकाया है, दूसरी साइड ज़्यादा पकाया है। ये देखिए अब मैं इसको भी मैंने देखिए इस साइड कम पका हुआ है, दूसरे साइड में बहुत ज़्यादा पकाऊंगी। जी ये रेडी हो चुकी है, एक साइड कम एक साइड ज़्यादा मैंने सब पका के रख लिया है। अब मैं जिस साइड हमने ज़्यादा पकाया है उस साइड में सॉस लगा रही हूँ। अच्छे तरीके से हमें सॉस लगाना है, इसमें टोमेटो सॉस मैं लगा रही हूँ। अब मैं इसमें स्टफिंग करूँगी। स्टफिंग में कोई कंजूसी हमें नहीं करना है, भर भर के स्टफिंग करना है। मैंने कर दिया है। अब हम चीज़ डालेंगे।
ये मैं स्लाइस ले रही हूँ चीज़ का। अब उसको मैं कट करके इसमें डाल दूँगी। आप चाहें तो और भी चीज़ डाल सकते हैं, ये आप पे डिपेंड है, करता है। अब ये मैं अच्छी तरीके से बटर डाल दिया है मैंने। तवे पे बटर डाल के मैं इसको सेकूँगी दोनों साइड से अच्छी तरीके से हमें लो फ्लेम पे क्रिस्पी करना है। ये आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी लग रहा है देखने में, कितने अच्छी तरीके से एक पक चुका है हमारा। इसको मैं लो फ्लेम पे पका रही हूँ बटर डाल के। देखिए उसको भी हम पका लेंगे जिस तरीके से ये पका है। ये देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग रहा है देखने में। अब हम इसे निकाल लेंगे जी, अच्छी तरह से पक जाएगा। आप चेक करती रहिएगा टाइम टाइम पे। अब ये देखिए रेडी हो चुका है हमारा मैक्सिकन की रेसिपी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Love you so much guys, bye. Please like share and subscribe my channel.